हेलो फ्रेंट्स आज हमारे साथ हैं इस फेस्बुक लाइब थर्ड एपिसोड में हमारे साथ हैं आज अभिनंदा माथूर जो कि दिल्ली सरकार के साथ आर्ट, कल्चर, इवेंट्स और टूरिजम में एडवाईजर हैं कि जब हम किसी तेवार के बात करते हैं, चाहे होली हो दिवाली हो या इद्हो या क्रिसमस, हर तेवार का एक अपना महत्त होता है, हर तेवार की अपनी फैली होती है और हम एज इंडिया हमारे देश में बहुत सारी कमूनिटी हैं बहुत सारी रिलिजन्स हैं और हम एक दूसरे से मिलने जुलने को अतना मौकार नहीं मिल पाता है और अभी recent development development ऐसे हुए है कि हम एक दूसरे से दूर होते चले गए आँ चाहे हो घड़ां हो नोच देश जो होते हैं वो जो culture program के तुरू एक दूसरे को पास लाने कोशिस करते हैं चाहे आप देखें यूरोप की सहर में किसी गली में धूम मचाता है music हो या किसी तो है यह सारे इवेंट्स एक दूसरे को पास लाने को मौका देते हैं और हम एक दूसरे को इवेंट सेयर करने को मौका देते हैं इन्हीं अपर्चिंटीज को बात करते हुए आज हम दिल्ली सरकार के दिल्ली सरकार दोर ऑगनाजाज किये गए आर्ट culture languages और tourism स related कुछ areas के ब के एरिया में अभिनन्दता आपका इस फेस्बुक लाइब में बहुत दो सौगत है थैंक यू इससे आगे हम लोग इस फेस्बुक लाइब को आगे थोड़ा बढ़ाएं थोड़ा अपने बारे में एक बेसिक जानकरी दे दें ताकि हमरे जो दर्शत निहां पे आज आपने बताया कि काफी सीरियस तरीके से आट एंड कलच्छर को लेती है मतलब मिस्टर सचोडिया एक बहुत इंपॉर्टन बात बोलते हैं कि उन्हें लगता है कि एजुकेशन के साथ साथ आट एंड कलचर का एरिया कल्चर भी एक पिलर है एक सोसाइटी की एक शहर की उस कि मेरे काम बहुत असान है क्योंकि मेरे हमारी गवर्मन्ट और मिनिस्टर खुद बहुत मतलब हैं इस तरह का है कि हर डिपार्टमेंट के पास कुछ फंडिंग होती है हर डिपार्टमेंट का कुछ काम होता है और उस काम को पबलिक के लिए कैसे बेस्ट यूज किया जाए वो पब्लिक के लिए वो काम कभ हो जाए तो हमारा असेंशल काम ये है कि जो आटन कल्चर के प्रोग्राम्स है जो आटन कल्चर का वो बेनिफिशरीज हैं वो कुछ लिमिटेड लोग नहीं जो की हाइफाइ कल्चर वाले नहीं बलकि दिली भर के लोगों तक वो काम पुचाया जा सके और हर तरीके से लोगों को आटन कल्चर के थ्रू लोगों के दिलों को जोडा जा सके So some work is in policy in you know bringing out relevant schemes some work is in curation some work is in basically keeping our ears and eyes open to see कि लोगों का voice of the people को कैसे हम लोग अपने आपको creatively express कर रहे हैं और उसको जोडा जाए So that is the main work So abhi जैसे थोड़ा सा मैं एक background दिया जो कि मैंने observe कि कैसे art and culture का importance हमारी society में क्योंकि आप चार एरियां में काम करती हैं तो अगर देखा जा तो इसे art and culture का हमारी society और दिली गौर में क्या importance है क्या होता था मैं दिली से ही हूँ और दिली हमेशा से ही मतलब superficially तो हमने माना है कि culturally बहुत active है I think दिली government का इसमें main काम या दिली government का contribution जो आप अगर पूछ रहे हैं और आट and culture में वो mainly यह है कि कि किस की art है और क्या सरकार patron meets day किस तरह से काम करें कि वो ज्यादा से ज्यादा art and culture को समाज में एक positive impact लाने के लिए काम कर सकें तो that is the main thing I think the main job is of a facilitator क्योंकि बहुत अच्छे कलाकार already मौजूद हैं बहुत ज्यादा अच्छे you know सोचने वाले लेख musicians etc. already है उन सब चीजों को एक तरह से public से जोड़ा जाए वो एक main चीज है जो यह सरकार बहुत अच्छे से करने की कोशिश कर रही है I'd like to point out कि पहले की government में like I was saying मैं Delhi सी हूँ और पहले की government बहुत programs करती थी but आप देखें तो वो programs मतलब बड़ा हाइफाइ आर्ट होता था और वो लट्यन डेली में Central Delhi में वो होते थे तो उसमें वो ही 200-400 अमीर लोग आप आते थे और वो आप सब अप्रिशियेट करते थे और बाकी सब को तो हम लोग गवार समझते हैं या वो तो ना मतलब ना आम जंता की आर्ट होती थी और ना आम जंता सुनने आती थी तो बड़ा है यहां पर और भी थोड़ा समझने कुछिस करोंगा कि इसमें सोसाइटी का रोल है आपने बताई कि सारे लोग इसमें अटेंड करेंगे तो इससे कैसा एक इंपक्ट देना चाहती है सारकार सोसाइटी के इसमें आप देखे न तो लोगों की लाइफ में अल्रेडी बहुत आर्ट और कल्चर होता है मतलब आप देखिए जैसे आपने अपने इंट्रोड़क्शन में भी बताया कि कई तयोहार होते हैं कोई हम लोगों के यहां ट्रडिशन ऐसा नहीं है जहां पे music, dance मतलब गाना बजाना, लिखना, पढ़ना नहों किसी भी तयोहार में किसी भी शादी ब्या में या जो भी मतलब जब आदमी थका बमारा घर वापस आता है तो एक कला है जो से बचा लेती है और किसी को कढ़ाई का शौक होता है किसी को डान्स का शौक होता है तो वो पैशन है लोगों के जो इंसान को इंसान बना के रखते है पर हम आपसी जगडों में चाहे वो पार्किंग को लेकर हो मतलब एक पड़ोसी एक दूसरे पड़ोसी से या तो पार्किंग के जगडे पे मिल रहा होता है या पानी के इशू पे मिल रहा होता है तो क्यू ना सरकार ने सोचा कि क्यू ना ऐसी जीज़ें जो हमें जोडे जैसे आपने बताया कि इतना polarization is time का महौल है किस तरह हम लोगों को साथ ला पाएं उस तरह के लिए हम भूल जाते हैं वो हम देख रहे होते हैं आपके घर के नीचे एक सूफी प्रोग्राम हो रहा है आपके पड़ोसी भी उतरहा है तो नहीं समझ आता है कि आप हिंदू है या मुसल्मान है प्रॉणगर के पाएं पॉत छ्यूंग जए रहे प्राफ्लों के और किस तरेके रहा प्रोग्राम औराइस होते हैं को सुर्शारने को कि पताओंा हृगों करो चाच क्योंतर थो पहले तो इसमें कई सारी लांगेज ॉनकेडमी याती है जैसे दी aきडमी है में हडी हैं, हैंमा हैं, में ब हजभी हैं, सिंधीक नहीं है, संस्प्रीट अकेडमी हैं, अजफित अपरेंडेंग्याइश्ट हैं, से ट्रि Spaß है, में थे अपनी लायंग्वज़ेगेशल को प्रेमोड करोंडे हैं, थू लइरी टूरारी के शरीचेरी समाउग्यायम करते हैं, हमने यह कोशिश की है, जो मनिष्टी का एक बड़ा फंटास्टिक आइडिया रहा है, कि हम अब MLA के थूँ, MLA Fund के थूँ, अब हर विधानसभा में अपने कारिक्रम होते हैं, तो वो अब अब अपने जैसा विधानसभा के लोग चाहेंगे, वो अपने MLA को चिथि लिखेंगे, कि हमें यहां मतलब एक Bhoशpूूरी का कारिक्रम चाहिए, हमें यहां पे एक Punjabi का कारिक्रम चाहिए, फिर एमेले जो है वो बिनिस्टर को या सरकार को चिथी लिखके फिर उस तरह के तो एक रेंज of programs तो दिली भर में हो रहे हैं there are some things that we are doing that are in the center of the city for example एक एक चीज है एक concert series है अवाम की आवाज you know you where basically it is voices of the people so it's not just entertainment but also thoughtful things you know we assume कि भे लोगों को कुछ फरक नहीं पड़ता but लोगों को फरक पड़ता है और वो ऐसे गायकों को सुनने भी आते है you know you must have heard about the TM Krishna concert that the Delhi government yeah that was under the अवाम की आवास banner similarly Shubha Mudgal ji had sung very interesting poetry by you know Faiz Ahmed, Faiz, Neeraj जो समाज को जोडने का, समाज को question करने का हो सारा काम करती है so there is a banner like this then we had you know for the first time we had a Sanskrit festival in the heart of the city in Central Park most of our programs now happen in the Central Park and इतने scale पे मतलब इतने बड़े scale पे छे दिन का Sanskrit Academy का एक कारिक्रम हुआ इसमें there were basic things, एक exhibition लगी थी कि तमाटर को Sanskrit में क्या बोलते है मतलब अचारिक Sanskrit में पर you know we all speak a lot of Sanskrit every day but we don't realize तो उसके बारे में था, Sanskrit में रॉक बैंड था, Sanskrit में कवाली थी similarly we had a Urdu Heritage Festival, a Punjabi Heritage Festival थी इस प्रकार के कुछ सीरीज है और एक तैलेंट हंट हुआ लास्त यर जिसका नाम था Delhi's Date with Democracy which is a very interesting program क्यूंकि वो सतर विधानसभाव में जितने भी वार्ट है हर वो तैलेंट हंट वो गाने और दांस का उसके बाद वहां से लोग अपने विधानसभा लेवल पर गए इस्ट्रिक लेवल पर गए और स्टेट लेवल पर गए तो कभी सरकार वहां तक पहुचती नहीं थी में अगर बात करें तो अभी जब लेडिमार में क्वेश्ट लेगाज करते हैं तो हमारे बहुत सारी रिजिनल लेंगवजेज थैंग जैसे अपने संस्कृिट, सिंधी, तमिल, तेलू लेंगवजेज थैंग तो इसमें क्या होता है कि जो हमारे जो लोकल लोग हैं वो एक एक दूसरे लेंगवजेज का मजाग बनाते हैं और एक दूसरे बुली भी करते हैं तो क्या उस बुली इजम को भी खतम करने के कोसिस की जारी है ऐसे कल्जर प्रोगाम के थरू बिलकुल बिलकुल I mean in fact इस बार हमने 15 नई लेंगवजेज अकाडमी इस्टैबिश करी हैं जिसमें तमिल है, मल्यालम है, पाली है, बंगॉली है और नौर्टीस की भाषाइं हैं क्या है कि हम वो जो आप बोल रहे हैं कि वो मजाग उडाना, कि भई आप यहां से हैं, आप वहां से हैं, अरे देखो, मदरासी आ गए, अरे देखो, पंजाबी आ गए उस तरह का, अर्ड को चूलेता हैं, इन फक्त का वहां तो रहा है और सारे भारीर्स नहीं तो आए तो लोग बाता नहीं कीज़ी तो बहुत आए लिए जाताने हैं यह भूद मैं दर्सकों बताना चाहूंगा जो हमारे फेस्बूक लैब से चुड़ा है कर रहा है तो उतक होता है कि ऐसे एक और प्रफ में आइसी लोग आते हैं करते हैं चाहें अपना्य फूड हो दैन्स हो कहुं मुझिक हो जो भी को एक प्रड्लon your country वर उसको एक साथ एक प्लेटरम में लाते हैं और यह काफी पॉपलर हो रहा है लोग इससे एक दूसरे को जूड़ने का मौका मिलता है तो I think जो हमारे इंडिया में मुल्टिकुल्सिर्म जो एक कंट्री के अंदर ही है तो ऐसे प्लेटफार्म उन सब चीजों के साथ लानी का प्रयास कर रहे हैं आप लिए बिल्कुल, in fact November में हम एक festival of languages करेंगे जिसमें सभी academies participate करेंगे और जैसे आप बोल रहे हैं, you know, जैसे कुछ विदेशी countries में तो अब multiculturalism बढ़ रहा है, but we are very lucky that हमारे यहां already है, तो इसी को celebrate करने के लिए, बिल्कुल एक, you know, collectively हम एक करेंगे, festival, festival of languages, जो कि यही मज़े की चीज़े होंगे, and I think वो dialogue भाशाओं में आपस में बनेगा, और लोगों में बनेगा, so, तो यह November 2019 में होगा, right? Yes. So, usually, अगर इवेंट की बात करेंगे, तो कहां पर यह होते हैं, कोई पर्टिकर लोकेशन है, या क्रॉस दिल्ही कैसे और इसे होते हैं, yes. Okay, तो एक तो जैसे मैंने आपको बताया कि अब हमारी सत्तर विधान सभाओं में से कई विधान सभाओं में अज़ा हैं, कहीं पर एक से भी जादा हो गया हैं, वो बहुत मज़दार हैं. मतलब ऐसी जगाहों पर अभी अमबेटकर नगर में सतिंदर सताज का परफॉर्मनस हुआ था. इसी तरह से आनन्द विहार साइड में दलेर महिदीजी का परफॉर्मनस हुआ था. मतलब बहुत कई ऐसे प्रोग्म में जहां आपके आपके गली महल्य में आके परफॉर्म करेंगे. So one is across the city. The other is, देखे जैसे कुछ प्रोग्राम्स हैं वो तो आपके उसी में होंगे. ऑडिटोरियम में होंगे, कुछ क्लासिकल मुजिक वगरा के. But all the other programs and many new programs have started happening in Central Park, Karnot Place में. So a lot of this is a public space, फिर लोग आपस में बाते हैं, लोग की फ्रेंशिप्स भी हुई हैं वहां, कैसा आप कल भी आ रहे हैं, तो बड़ा इंटरिस्टिंग है, somebody can stumble upon something, so it's accessible. आप closed उसमें नहीं करनें कि हमारी हाइट हैं, और कहीं दूसरे लोगों तक ये आर्ट और नौलेज पहुंच नाजाएग. So mostly public spaces में करते हैं. और जैसे अभी बात करते हैं, जो तूरिजम के तर्म जो अगर एक जनरल परसेप्सन देखा जा तो यूजिली बिजनेस रिलेटेड है. आट और कल्चर को कैसे प्रमोट करते हैं तूरिजम के थरो? अच्भी, अच्छी डिली का तूरिय्जम टिपाफ्मेंट बड़ा इंट्रिश्टिङ है, क्युकि उसके लिए स्कोब बड़ा बाइड है. हमारे काई सारे स्कूल की 맞는 क्थिस्टोरिजम देपर्मेंट के थू बनती हैं. हमारे alcohol tourism department के अंदर है हमारा दिल्ली हाट्स वाट्स वाट्स तो है I'm very happy to report that this is the first time that the tourism department certain areas that were in actually loss in the tourism department are in a major profit we have gained more than 200-300 percent so this is the first time that this is the first time that the tourism department that's why I mean this is the first time that when a city is a great place people also want to come in right you mean when you know that every Saturday Sunday in Central Park is going to happen plus you also have tourists from outside and you also have Delhi also have people who might live in Buradi but have never been to Cannot Place or have never been to Lal Kila or have never been to you know certain parts of Delhi so our local tourism also has increased social media also so that's why so if you look at in general on average how many events are organized in total including all the areas okay okay so um kuch mahal or mausam ki wajay se kuch time pe to nahi ho pate jaysay bhoat garmiyong ke time pe nahi ho pate but in the last jay joh season hai hummara November ko to yeah so so almost 1,000 events organized in this 4-4 month period jay so where are the funding from the event and how are the funding structure okay okay ah jaysay ki hummari government har hee baat pe very clearly hee message deeti hai that actually government me funding ki to kami hai hi nahi yeh sare hee funds already maujud hai but aap isko differently kharch kar rhe hai to mujhe pata hai ki mai bhi us naatak ko dekne gegi thi ik tuglag karke naatak hua tha 5-6 saar commonwealth ke time ke to uska kuch ekhi naatak ka korodoh mein budget tha ab hummne madlab utnei paesoh mein shayad hummare 20 programe alag alag vidhan sabhao mein ho gaye ho gaye ho gaye ho gaye so it is you already have the money and you just decentralize some of the funding so and luckily our government is also making good money ah you know we are this government is uh has a good budget now so yeah right now budget increased to 60,000 crores so exactly all the event money is allocated through the capital budget that right yes through the capital budget and then these are all grant-in-aid institutions all the academies are grant-in-aid organizations and they have their own budgets they have an annual structure programming structure and they receive money uh for that and then we have some uh broad schemes for which you know we can organize some things or pull so this is how it works yeah so abhi recently dhilli government has started working on a new archive digitization so absolutely so there are some historical art and culture related events in this digitization process and are they able to explore this for people? absolutely this is one of our biggest achievements one of our biggest achievements one of the most important out of the box achievements of this government is this digitization of the archives so the department of art and culture and languages and the academy and language and culture including the department of archaeology and archives and the archives and the archives the daily archive is a very fascinating and amazing resource in which documents dating back to Bahadur Shah's trial original papers and there are a lot of government administrative papers there are 4 crore papers को preserve or digitize किया जा रहा है जिसमें से आप 71,000,000 papers already online available है for anyone तो आप भी आज जाके उसको use कर सकते हैं इसमें एक मज़ेदार चीज यह है तो डेली archives के पास land and property के documents रहे हैं तो बहुत लोग उसको access करने के लिए ताउट, वकील, के आमानी बहुत परिशान होता है था उसमें so now they are all going to be available on the click of a mouse so you can actually you know search a celebrity's name or whatever and see कि किसका क्या तो कोई विबसाट के अड्रेस अगर अभी अवेलबल है तो बता सकते हूं है हाँ मैं आपको एक मिनुट मैं बताते हूं यह इस डेली archives okay so probably अभी yeah मैं आपको लिंक शेर करते हूं okay so I will post that link in comments yeah please do call is over so अभी बात करते है कि what is public response when such events are organized it is overwhelming it is really good look who would not want entertainment or who would not want art मतलब लिटरली जब आप थके हारे अपने EMI से पढ़िशान अपने you know कहर की प्रोग्लम से है उसके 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 बात से खुश है कि अपके उनके अपनी जगह में आप सोचें कि कि किराडी जो की center of town से काफी दूर है मतलब पता भी नहीं चलता था और आना भी पॉसिबल नहीं होता था तो अब लिटरली लोग इन प्रोग्राम्स को अटेंड कर पारें पता से बाई कर दो दूर्म में अपना इलिए फिर पर दो अपर तो इन का यह नेक्स प्रोग्राम अपनी उनक्यों करते हैं कि हमारी यह यह नी हुआ वह खरवा लेते हैं बहुत बहुत अच्छा और आपल्टिय। होगे हैं, लोग इंवल्व होगे हैं इस समय, मनि इंपूर्ट जैसे अभी आपने स्टारियं कि वापने बताए कि कैसे यह प्रोगाम् में स्टेफ्ट इसको थोड़ा थोड़ा हुए सकते हैं, जी, how unique these programs are than the previous government? See, when we started, there were two, three simple things that we observed, that from what we observed, we decided to do. One is the decentralization of funding, and that is the most simple and critical thing. आप देखें कि ये X amount है, ये किसके उपर खर्च किया रहा है, और क्या इसके बेनिफिशरीस हैं? तो सबसे पहले आपने उसको पहला दिया, कि अच्छा, आपके तो खाली हजारी लोग अटेंब कर रहे हैं, ये हजारी लोगों को फादा हो रहा है, तो आप उसको इंक्रीस कर दिया, so that is the, that is one important thing. The second is inclusion, कि इस, मतलब, इस कथक और भरतना तेम विद्यू रिस्पेक अनली डिसर्विंग और सरकारी फंडिंग और शुद हिपोप और रॉट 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 अपने इंक्लूजिन, आपने खोला हो, in fact, इस बार जो हमारी साहिते के लवपरश्यद की scholarships की, उसमें हमने mobile video making को भी मतलब scholarships दिये हैं, because, you know, if that is the, if that is how the mediums and art is evolving, and so वो democratization का ध्यान रखते हुए, technology, art का ध्यान रखते हुए, inclusion वो, पर दूसरा है कुछ meaningful चीज़ों को जोड़ना, so these are mainly the things that the previous government, I think, did not, did not think, it was not their agenda, and if you see what we are doing in art, is not no different from what we are doing in health or in education or whatever, it is essentially decentralization, decentralizing the funding. So, ये जो इवेंस होते हैं, इन में कोई फीस हैं, लोगों को पैसा पे कनना पड़ते हैं? ये, ये, फीवेंस, तारे इवेंस फी हैं, ये पहले भी हैं, ये पहले भी होते हैं, ये बेसे बिसम कोई फेल हैं, तो रीप के बुशस्टर अवलबल होते हैं, कितने दिनों पहले होते हैं, ये, ये वे वैजम हैं, की हन्स सब़स्टेज अपने पहले बीपक्र, तो थे, जू, पेले पहले पहले, दिल एक मुशते हैं, अब ना, how many people even get newspaper? तो अगर अगर चेंटर पार्क में भी आपको परे चला है, आपको परे चला है, आपको परेचा है, नेकिन आपको इस इवेंट का फरक ही नहीं, मतला आपको इस इवेंट की जानकारी ही नहीं है. So then, we have this missed call service, SMS alert service, जिसमें आप, you know, you give a missed call and your number is registered and then every day or every other day you will receive, every day mostly you will receive information about what all programs are happening in different parts of the city. That has really helped us. In fact, now we meet people and, you know, we ask किसी उसमे क्या को कैसे पता चला, तो उने SMS के तू पता चला होता है, and the other is social media. So, that is another way in which we are able to reach out. Do you remember the phone number where people do the missed call? Yes, it's 9323, 9323, 300, 300, 300, 300, 300. Okay, so friends, all the people who are online, if you want to know information about the events organized across Delhi by Delhi government, feel free to give a missed call to 9323, 300, 300, 300. Even if you're not living in Delhi and you're planning to visit Delhi, you can just get information and plan accordingly which program you like, you can just go there and that day and enjoy the program. So, thank you for that number. So, let's talk about the events organized on India level. You have compared to how it was in Delhi before, how it was in Delhi. And do you know India level, how many other cities organized in other cities and how it is organized in Delhi? government events. लगे, I have lived in one or two other cities in India and बहुत सारी जगाँ पर, तिसे छोटे states या शहरों में, छोटे-छोटे programs तो organized होते हैं. In a place like Delhi, ऐसा तो कभी नहीं होता था. और even Bombay, जो सरकारी programs अलग-अलग जगाँ पर, so there are interesting प्रफिज भी प्रफिश भी आपिने से लिए तोरी भी प्रफिज भी अप्रिश यह पॉर्ट यह प्रफिट दे थे उसमें फो इंपावरिंग फ्रू आप ट्रू आप टीजे नहीं दिखती हैं जहां, हमोग आटिस्त हैं, आप ही और अगर ही हृपक। जहा हैं हम भोछपूरी में घाते हैं तो भी ही आइफी नहीं ही और है continue जणा भी अभूल, सबस्केम्ट करते लोग रही है अगर ही ही रखतानी Yeah, actually that miss call number I remember reading on social media, people complaining how to get the updates about the events, then government launched this miss call number. Yeah, and there is a long way to go because we do want to do a lot more social media stuff. We do want to find other ways to reach out to people, have more like sort of probably have a fixed thing on Saturdays and Sundays. So we have, I mean, we still have some more planning to do, improvements to do. So going forward, what are the future plans which you think will be milestone in coming years? See this, in this art and culture thing, you know, evaluation is a very difficult thing. I mean, how do we know that our work is actually making an impact? I find there was an article, I will share it with you later, that somebody had written an opinion piece. There were some honor killings that had happened last year. And we had a youth festival around the corner and Manish ji dedicated the festival to love. And then the festival was called, you know, festival of love in Delhi. Now, and it was about, and Manish ji gave a very bold statement. And he said that even if my son, you know, comes up in the future and says, I want to marry this one or that one, I may have an opinion, but I'm not going to kill that person. I mean, that kind of hatred, jo samaj mein hai, wo, hum jitne programs karte hai, usnei bhoot sara, you know, unity ki baat wati hai, bhoot sara, or lok sab egeri karte hai. I think the fact that, touch words, that we have not had a, that we've not had a major communal problem in Delhi. You know, maybe it is also the culture of Delhi, the government, you know, the message that the government is giving through its various activities, you know, through its unbiased work for everyone, through these like cultural efforts and so on. So, hopefully, that is the kind of impact that we want to make. And in terms of future plans, I think we will try and work on similar lines of decentralizing, democratizing the scene. Matlab, bhoot kuch hai hai toh art karne ke liye. Kisi tarah aur open calls kar paayan ki, nye artists do paayan. Matlab, we have a long list of things to do. Another interesting thing that will happen from next year, from, I mean, next financial year, is a fellowship for street, Nukarnataks and street performance arts to 1000 young people working in this. Yeah, yeah. And a large-scale youth festival on harmony and community building, etc. Any major events coming in coming months? There's one going on right now. Now, there's a model code of conduct, so there will be a lot of events and heat coming in. But a person can't be in place as we speak. Today, Ustad Vasipuddin Dagar performed Drupad in Central Park. There were some things in the auditorium, which are in Central Park. And we also have Charanda Stor Habib Tanvirji's group. We have the Indian Classical Music Festival coming up end of March. And a new thing started, Kabir Ustad, which was a few days earlier in Central Park. So, what is your final message for our audience? I mean, the purpose of art is, you know, to be with you personally, to be with you as a friend, as a, you know, as a, as something that you find support in, as something that gives you peace, as whatever. And socially, I mean, purpose of art is not just a couple of days. So, what unfortunate situations do we also have a hegemony of whether their art is a good one, their art is a good one. If I am in this cast, I am in that cast. So, I mean, it is very unfortunate that if we do this art, you know, hopefully, like with this sort of work, we'll be able to break all those barriers within the art circle and outside okay Abhinandita thank you very much for joining us today in facebook live thank you